तो का ऐसा है आप सब लोग, लोगों को और तुमको जिंदगी में टास्क और चैलेंज बहुत पसंद होते हैं, जिसे करने की चुल जेबरा क्रास पे आग बंद करके चलने जितना आसान है, ऐसा तुमको लगता है, खेर चैलेंज का ऐसा है कि मैं इसे करूंगा, और नहीं कर तो मैं इसे क्यों नहीं कर पाया, इसी उतार चड़ाव की टपे आरी, तुमको चैलेंज खतम होने के बात पता चलती है, तो यही है आज का विशेज चूतिया धरी टाइटल चैलेंज, तर या सगडे, अपनी करदन एक बार इधर उद्वर पल्टाव या फिर घुमाव, और फिर सुरू करते बीना किसे पल्टे पल्के, यह होते है चैलेंज, इसलिए आज मुझे समझा कि मेरा दोस्त अपने बड़े पे केक लेके आना क्यू बोलता था, क्यूंकि नर्मादक नसलके यह लोग इतना बड़ा केक आईस से काड़ते हैं, और बेंचोत केक खाना ही था तो मारा क्यूं, पर नई, हमें तो इस नर्मादक की काली आशक्री में जैसी चम्री से निकला पसी न, केक में लपेट के चाकना था, अब सोचो तुमको अपने घर में बरसात के मुसम में कुछ तलना है, पर तरीके से, तो तुम कैसे तलोगे? हाँ, पता है मेरको तुमको आता है, पर तरीका इंटू नर्मादक नसना के लोग इसी कोल टू अलग विचारों का दिमाग का सलूशन निकल के आता है, जिसे तलने से पहले कुछ खाना पड़ता है, तब यह वस्तु तली जा सकती है कौन ही है यह लोग? कहां से आते हैं? अग तन्य काता है तरीका है बिन्चत यह सब देखे सौ मियमराज को इसकी गाड़ में सिल लगाने आना पड़ेगा, और यह भोस्तु वाली खा भी मज़े से रही आए कपड़े पहनने तक और फारने तक किसी को पता ने होता कि कितना पिछवाडा घस के खरी देते, ओ तो तब पता चलता है जब बिना वायर के घर में बिजली आती है आहाँ, वैसे ही, ऐसा रिसोस करने से पहले कपड़े सिलने माले के तरप एक बार अपनी हाउसी नजर मार लेते, फिर तो किस चीज की कितनी गाड़ मारने तुमें तो पता ही है लंड का पेड बना देना, जाट का जंगल बना देना और मानों को दानों बना देना, इसो तो तो तुमारे गाड़ों में भराए ना पर तब भी रुकना निये बेंचुद कुत्ता तो भी देखके काता है, पर ये लडू पूरे पूर्जे ही निगल गया और फिर बाद में कुछ नए वस्तु का निर्मान होता है, मेडिन इंडिया, लगे रहो बेंचुद नस लवादियो और लो आगे बिजली की बाद, ये ऐसी बात है जब थंडी में थंडी पानी से टट्टी साप करनी हो इनकी लणड भाजी से रात को चमकने वाले सितारे सुबह जमीन पर मरवाएंगे, तब भी लवडों को सांतीनी मिलेगी चैलेंज के नाम पे पान में कत्थी के जगा जयार मिला रहे है, लवडों को इत्ता भी नहीं पता कि अंडों को गरम हवा चाहिए होती है इनके पास तो ऐसी दिव्य सकती है, अगर तुम फ्रिज बंद करके क्यों न रखो, तब भी मुर्गी के बच्चे तुमको मिलेगे ये तो ऐसा है सुमो तो नंगा होता है, पर कोई भी मुझा मुझे नंगा ही रहे ना है, सिवाई चड़ी के, वह ऐसे बिजली के जटके से कहा से बच्चे निकलते है, वो भी भुसली के गाण से बिजली निकार रहा है ओ भाई, मारो मुझे मारो यह एसी ट्रेनर जो किसे भी प्लाटफॉन पर ने रुखती जो एक आदमी रात को खाएंगा और उसे सुबे निकालने जाएंगा तो उसे कहते हैं वेस्टेज पर यह नसलबादी कुछ भी खाएंगा तो उसे वेस्टेज नहीं उसे कहेंगे समाध सेवा मतलब सरकार हमसे जो इतना टैक्स लेती है रस्ते बनावने के लिए वो तो बेंचत काड़ टिकने वाली हैं और जो हम सालों से इंसान के रूप में जमीन पर अक्तियार है उसमें रियती सेमेट या तक कि डामर इतनी टाकत है बेंचत हल्क भी आके गुदेंगा ना तो वाप गंबीर आए जिस गांडों से समाज की इतनी समाज सेवा हो रही थी उसी में खिली घुशानी की को सिच चर रही है मेरा पतलब को सिच चर रही थी पर को सिच पूरियो चुकी है अब लोड़ो पे ध्यान ज्यादा मत दो सरदी ने मेरको तो सर्प में रिदम में बोल गया अच्छा हमको से खारी आ है अग दिया वाँ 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 दस किलो टक्टी नजर आ रही है मूपे एक समय पानी में परिवर्तन होके काले का नीला हो जाएंगा पर इंसान काला है तो काला ही रहेंगा और बेंचत हम तो गरे होते नहीं है लोग रूम में सजने जाते है पालर में सजने जाते है पर यह जलपर्यों की मारानी सिधा पानी से अपनी सेक्से जड़ा पेन के निकलिया है देखो बस आज जो गाण में से जितने भी पदार्त निकलिया बिजली साडी सिमेट ये तुमको कुछ बेने निकालने सिवा एक पाध के देखो में तुमको फोर्स नी कर रहा हूँ अगर तुमको पाध निया दी तो हाथ पेर गाण कुछ बीमारो पर उस लाल नव सब्सक्राइब के बटन को काला करो और साथ में लाइक शेर कमेंट ये बीमार दो तो लाइक और शेर ठोक दिजिए माकाल काज़ तुमागर लाइक और शेर ठोक दिजिए पाध पुरा साल मैनत करता हूँ आपके लिए बटा ऐसा नहीं चलेंगा ऐसा नहीं चलेंगा